अपने नाम करने के बाद से ही लगतास सुर्ख्यों में है इन दिनों तेजस्फी सूपर नाच्रल टिवी शो नागिन सिक्स में नजर आ रही है इसके अलावा टिवी सीरिल स्टार अपनी लव लाइफ को लेकर काफी जादा चर्चाओं में बनी रहती है जी हां हम सब ही जानते हैं कि करन कुंदरो तेजस्फी प्रकाश एक दूसे से कितना जादा प्यार करते हैं और साथ ही दोनों आए दिन अलग अलग जग स्पॉर्ट होते रहते हैं मगर अब अक्ट्रेस से जोड़ी एक बड़ी और दिल्चस्प खबर सामने आ रही है जी हां अगर आप भी तेजस्फी के फैन हैं तो दिल ठाम कर बैठिये जो मैं आब आपको बताने वाली हूँ उससे सुनकर आपको काफी जादा खुशी मिल सकती है मीडि आरही ताजा रिपोर्ट्स की माने तो तेजस्फी प्रकाश के हाथ फिल्म स्टार आईश्मान खुराना की अपकमिंग फिल्म ड्रीम गर्ल 2 लग गई है एक रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि तेजस्फी प्रकाश ने निर्देशक राज शांडलिये की फिल्म के लिए अपना ओडिशन दे दिया है आईश्मान खुराना और नुश्रत बरूचा स्टार फिल्म ड्रीम गर्ल का पहला पार्ट साल 2019 में रिलीस हुआ था उस वक्ति ये फिल्म बड़ी हिट साबित हुई थी अब फिल्मेकर्स इसके दूसरे पार्ट की तयारी कर रहे हैं कुछ रिपोर्ट्स में तो ये भी बताया जा रहा है कि तेजलस्थी को एकता कपूर ने रागनी MMS की अगले पार्ट का ओफर दिया था मगर वो इसके लिए राजी नहीं थी इसकी वज़े फिल्म की कॉन्टुवर्सिती इसके बाद आक्ट्रिस को लेकर अभी ट्रीम गर टू के लिए बात चीट चल रही है उन्होंने इसके लिए ओडिशन भी दे दिया है हाला कि अभी मेकर्स ने इसे फाइनल नहीं किया है मगर काफी संभावना है कि इस फिल्म में आक्ट्रिस की एंट्री हो सकती है तो आपको क्या लगता है तेजलस्थी ट्रीम कल टू का प